Hello everyone, welcome back to my channel. आज हम करेंगे 31 जनवरी 2023 की करंट। मीन्स आज जनवरी का लास्ट डे है, अब कल से फरवरी स्टार्ट हो जाएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो अभी तक अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर ले ताकि आपको नोटिफिकेशन, जब भी मैं वीडियोस डालूं तो नोटिफिकेशन आपको फटाफट मिल जाए। और वीडियो के कंटेंट अगर अच्छा लगे तो लाइक करना बिल्कुल भी नहीं भूले और आप अपने फ्रेंड से भी शेयर करें ताकि उनको भी इनका फायदा हो सके। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की क्लास। तो क्या है आज का फर्स्ट नंबर करंट ब्रिक्स समिट के बारे में है। तो फिफ्टीन ब्रिक्स समिट जो है वो अगस्त 2023 में होने वाला है, जो कि कहाँ होगा तो साउथ अफ्रीका के डरबन में। इससे पहले जो साउथ अफ्रीका के डरबन में हुई थी ब्रिक्स की समिट, वो थी फिफ्थ एनुअल ब्रिक्स समिट। देखिए जो ये ब्रिक्स है ना, इसका जब फाउंडेशन हुई थी तो इसका नाम ब्रिक्स नहीं था, ये ब्रिक था। स-, जब साउथ अफ्रीका इसको ज्वाइन करता है 2010 में तो इसकी नाम हो जाती है ब्रिक्स। तो फाउंडेशन कब हुई थी इसकी, तो 2006 में, उस टाइम में इसका नाम ब्रिक था। अब देखिए ब्रिक्स में कौन-कौन से कंट्री है, तो बस इसके जो लेटर है उनसे ही आपको ध्यान में रखना है। बी फॉर ब्राजील, से R for Russia, I for India, C for China और एस फॉर साउथ अफ्रीका। इसकी जो हेडक्वार्टर है वो चाइना के शंघाई में है। और इसकी जो एम क्या है, तो to promote peace, security, development and cooperation. Security, development, peace को क्या करना है, प्रमोट करना इसकी एम है। नेक्स्ट, नेक्स्ट न्यूज की तरफ चलते हैं। तो नेक्स्ट नंबर पॉइंट क्या है, dam on Yarlung Zangbo river. क्या है न्यूज, तो एक सैटेलाइट पिक्चर्स के द्वारा ये रिवील हुआ है कि चाइना जो है यारलुंग जांगबो रिवर, जो कि इंडिया में ब्रह्मपुत्र रिवर के नाम से जाना जा रहा है, जाना जाता है, तो वहाँ चाइना जो है वो एक डैम क्रिएट कर रहे हैं, डैम कंस्ट्रक्ट कर रहे हैं, जो कि ट्राई जंक्शन समेत इंडिया, नेपाल और तिब्बत का। तिब्बत कौन सी एरिया है, तो चाइ-, ये वो एरिया है जिसे चाइना ने ऑक्यूपाई कर लिया है, तो वहां ये डैम क्रिएट कर रहे हैं। तो देखिए ये है डैम कंस्ट्रक्ट कर रहे हैं। देखिए ये है नेपाल, आप देख लीजिए मैप पे, ये नेपाल है, ये भूटान है और ये है तिब्बत वाले एरिया, अ, जो ये दिख रहा है आपको, ये रिवर है यारलुंग जांगपो रिवर, और यहाँ चाइना जो है वो क्या कर रही है, डैम कंस्ट्रक्ट कर रही है। तो देखिए स-, क्या है, ये इंडिया के लिए बहुत कंसर्न्स की बात है, अ, से कि इंडियन, अ, बॉर्डर के एडजेसेंट्स जो है ये डैम क्रिएट, अ, डैम कंस्ट्रक्ट कर रहा है। अब यह जब डैम कंस्ट्रक्ट हो जाएगा तो क्या होगा कि, अ, चाइना जो है वो मिलिट्री, अ, कैंप भी इंस्टॉल करेगी, अपनी मिलिट्री इक्विपमेंट, अ, इंस्टॉल करेगी, है ना।
तो अब ये यारलुंग सांगपो रिवर, तो चलिए इसके बारे में जान लेते हैं कि क्या है। तो यारलुंग सांगपो रिवर जो है, जो इंडिया में ब्रह्मपुत्र रिवर के नाम से जाना जाता है, इसकी जो ओरिजिनेशन है, मीन्स जो निकलती है ये कहाँ से, तो मानसरोवर लेक से, और टोटल लेंथ इसकी 2880 किलोमीटर है और तिब्बत में इसकी जो टोटल लेंथ है वो 1700 किलोमीटर है। अब ये अरुणाचल प्रदेश और असम में हमारे कंट्री की आती है, तो एंटर करती है, तो ये है इसकी लेंथ क्या है, तो 920 किलोमीटर। और बांग्लादेश में इसका कितना लेंथ है, तो 260 किलोमीटर। तो ये याद रखना आपका कि जो यारलुंग सांगपो रिवर के ऊपर कौन कंस्ट्रक्ट कर रहा है डैम, तो चाइना कर रहा है। ओके, वीडियो के कंटेंट अगर आपको अच्छा लग रहा हो तो आप लाइक जरूर करें और अपने फ्रेंड्स से भी इसको शेयर करें। देखिए क्या है कि यूपीएससी के लिए कौन सा बुक, कौन सा रिसोर्सेज का यूज करें, इसका वीडियोस मैंने चैनल पे डाल दिया है। अगर आप में से किसी ने नहीं देखा है और जरूरत है आपको तो आप जाके वहां वॉच कर सकते हैं। नेक्स्ट वीडियोस मैं लाऊंगी कि कौन से बुक को कितने दिनों में खत्म करें। तो क्या है कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो ताकि आपको भी अगर जरूरत है तो इन चीजों का पता चले। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। नेक्स्ट नंबर न्यूज क्या है, तो थर्ड नंबर न्यूज है UNESCO had designated the historic centre of Odesa, a strategic port city on Ukraine's Black Sea coast, as a world heritage in danger site. UNESCO ने ओडेसा, इस यूक्रेन का ओडेसा नाम की जगह की जो कि पोर्ट सिटी है यूक्रेन का, यूक्रेन का, तो उसको world heritage in danger site में शामिल किया है। अब चलिए क्या है यूनेस्को, तो जब भी ऐसे वर्ड्स आते हैं या कोई एजेंसी का कोई ऑर्गेनाइजेशन का नाम आता है तो मैं उसके बारे में पूरा डिटेल्स स्टैटिक फैक्ट्स आपको बताती हूँ। तो चलिए इसके बारे में भी जानते हैं। तो यूनेस्को क्या है, यूनेस्को यूनाइटेड नेशंस की ही एक एजेंसी है। इसका फुल फॉर्म क्या होता है, तो United Nations Educational Scientific and Cultural Organization. Headquarter इसका फ्रांस के पेरिस में है और इसकी जो एस्टेब्लिशमेंट हुई थी, वो फाउंडेशन हुई थी वो कब, तो 16 नवंबर 1945 को। और इसके जो डायरेक्टर जनरल है वो है ऑड्रे अजोले। एम क्या होता है इसका, तो एम है इसका promoting world peace and security through the international, international होगा यहाँ पे इंटरनेशनल लिख दिया मैंने, international cooperation in education, arts, science and culture. Education, arts, science और कल्चर के माध्यम से वर्ल्ड में इंटरनेशनल, इंटरनेशनल सिक्योरिटी और पीस लाना है। मतलब इसका काम है कि शिक्षा, आर्ट्स, साइंस और कल्चर के माध्यम से अंतर्राष्ट्रीय स्तर पे शांति को प्रमोट करना। देखिए, तो मैंने आपको हमेशा कहा है कि आप मेरे साथ ही नोट डाउन भी करते रहिए ताकि आपके पास ही एक नोट्स तैयार हो जाए और एग्जामिनेशन टाइम में आपको कोई और मैगजीन्स पे भटकना नहीं पड़े और आप अपने कंटेंट को ईजिली रिवाइज कर सको, क्योंकि जिस जिन जिन चीज़ों को आप खुद से लिखते हो वो आपके लिए सबसे ज़्यादा बेनिफिशियल होता है, वो आपको सबसे ज़्यादा माइंड में रहता है। तो इसलिए अगर आपके पास टाइम है तो आप इनको लिखते भी चलिए, अगर टाइम नहीं है तो मैं धीरे धीरे पीडीएफ जो है टेलीग्राम चैनल पे डालूंगी, तो आपको ज्वाइन करना है तो आप ज्वाइन कर सकते हो।
आ, वैसे तो आप नेम से रिसर्च सर्च कर सकते हो Lap Classes के नाम से, जो यूट्यूब चैनल का भी नाम है, और अगर लिंक के थ्रू ज्वाइन करना तो लिंक भी डाल दिया जाता है। तो चलिए नेक्स्ट न्यूज की तरफ चलते हैं। तो नेक्स्ट न्यूज क्या है, world economic situations and prospect 2023 report. ये world economic situation and prospect 2023 report जारी किया गया, जिसके अकॉर्डिंग यूएन ने प्रेडिक्ट किया है इंडिया का जीडीपी फाइनेंशियल ईयर 2023 में ग्रोथ रेट क्या बताया तो 5.8%, और वर्ल्ड की इकोनॉमी जो है वो ग्रो करेगी कितना, तो 1.9%। बस वर्ल्ड का डिफरेंट डिफरेंट कंट्रीज का आपको याद नहीं रखना है, बस ये वर्ल्ड का और इंडिया का आपको माइंड में रखना है। चलिए तो नेक्स्ट न्यूज की तरफ चलते हैं। तो नेक्स्ट नंबर न्यूज क्या है, she feeds the world programme. She feeds the world programme ये जो लॉन्च किया गया है ये PepsiCo and Care in India के द्वारा लॉन्च किया गया है। और ये इनिशियली मतलब स्टार्ट किया गया है कहाँ से, तो वेस्ट बंगाल के टू डिस्ट्रिक्ट से, टू डिस्ट्रिक्ट से इसके स्टार्ट किया गया। इसका जो एम है to improve the status of womens over the 48,000 women. क्या है कि जो ये दो डिस्ट्रिक्ट है इसमें टोटल 48,000 वुमेन है, उनको एम्पावर करना, ये इसका एम है। ऑब्जेक्टिव क्या है इसकी, तो to increase the crop well, crop को जो है, क्रॉप को जो है, क्रॉप के प्रोडक्शंस को इंक्रीज करना है और जो वुमेन्स जो बीपीएल फैमिलीज से बिलोंग करती है उनकी इनकम को इंक्रीज करना है। Ensure the access to the health and balance diet, उनको जो है, उनको भी जो है वो हेल्थ अच्छी हेल्थ प्रोटेक्शंस और बैलेंस डाइट मिल पाए, as well as provide the training to the womens on sustainable agriculture. मतलब सस्टेनेबल फार्मिंग वुमेन्स कैसे करेगी उसके लिए उसको ट्रेनिंग भी प्रोवाइड करना इसका एम है। चलिए तो नेक्स्ट नंबर न्यूज क्या है आज का, women's under 19 T twenty world cup title. ये जो है आ, साउथ अफ्रीका में हो रहा था और इसका फर्स्ट ही एडिशन था जो कि आ, किसके द्वारा जीता गया है, तो इंडियन वुमेन्स क्रिकेट टीम ने जीता है। वो किसको डिफीट करके, तो इंग्लैंड को हराकर सात विकेट से, सात विकेट से इंग्लैंड को हराकर इंडियन वुमेन्स क्रिकेट टीम ने so women's under 19 T twenty world cup का टाइटल जीत लिया है। अब देखिए इसमें कुछ कुछ चीजें आपको याद रखना है, क्या क्या, तो प्लेयर ऑफ द टूर्नामेंट के लिए किसको नामित किया गया है, तो इंग्लैंड के जो कैप्टन है ग्रेस स्क्रिवेंस, उनको। प्लेयर ऑफ द मैच का टाइटल किसको मिला है, तो टाइटस संधू का, जो कि इंडिया के ही है। और जो ये हुआ उसकी इंडिया की तरफ से कौन कैप्टन थी, तो India captain for U nineteen women's T twenty Shefali Verma. तो चलिए नेक्स्ट न्यूज की तरफ चलते हैं। तो नेक्स्ट नंबर न्यूज क्या है, बजरंग सेतु। देखिए क्या है कि कई लोग जो है उत्तराखंड से बिलोंग करते होंगे या उत्तराखंड जो है घूमने गए होंगे, तो जो ये बजरंग सेतु है वो उत्तराखंड के बारे में, मतलब ऋषिकेश के बारे में है।
तो Bajrang Setu Asia second and country's first cable suspension bridge, Asia का दूसरा और कंट्री का पहला केबल सस्पेंशन ब्रिज है ये बजरंग सेतु, जो कि कंस्ट्रक्ट किया जा रहा है कहाँ? तो ऋषिकेश के उत्तराखंड, मीन्स उत्तराखंड के ऋषिकेश में, जो कि जुलाई 2023 तक बनके तैयार हो जाएगा। और ये क्यों बनाया जा रहा है? तो आप सबने लक्ष्मण झूला के बारे में सुना होगा। तो लक्ष्मण झूला जो है वो 19 इयर्स ओल्ड हो चुका है, तो सेफ्टी के हिसाब से ये सही नहीं है। तो इसके लिए क्या कर, किया जा रहा है, इसके एक अल्टरनेटिव बजरंग सेतु का निर्माण किया जा रहा है, जो कि जुलाई 2023 तक बनके तैयार हो जाएगा। नेक्स्ट नंबर न्यूज किया है हॉकी वर्ल्ड कप 2023 टाइटल। ये जो है भुवनेश्वर के कलिंगा स्टेडियम में हो रहा था और इसको जीता गया किसके द्वारा? तो जर्मनी के द्वारा। जर्मनी ने बेल्जियम को हराकर ये टाइटल जीता है। अब देखिए इसमें कुछ चीजें आपको याद रखना है, क्या है तो लिस्ट ऑफ कुछ विनर्स है। तो बेस्ट प्लेयर का विनर कौन बना? तो निक, निकलस, निकलस वेलन, जो कि कहाँ के हैं? तो जर्मनी के हैं। बेस्ट गोल कीपर का अवार्ड किसे मिला? तो विंसेंट वैनेस्क को, जो कि कहाँ के हैं? तो बेल्जियम के हैं। और फेयर प्ले अवार्ड जो है वो किसको मिला है? तो बेल्जियम को मिला है। तो चलिए नेक्स्ट न्यूज की तरफ चलते हैं। आज का नाइन्थ नंबर न्यूज क्या है? तो Gautam Adani slips from fourth to seventh positions in Forbes list. Forbes की लिस्ट जारी की गई जो जिसमें कि गौतम अडानी जो है, जो पहले फोर्थ पोजीशंस पे थे, वो अब कहाँ आ गए? सेवेंथ पोजीशंस पे। तो चलिए नेक्स्ट न्यूज क्या है आज का टेंथ नंबर पॉइंट और आज का ये लास्ट ही पॉइंट है, एटिकोपक्का टॉयज क्राफ्टमैन, इसे सेलेक्ट किया गया है पद्म अवार्ड्स के लिए। और ये को जो एटिकोपक्का है ये एक विलेज है जो कि आंध्र प्रदेश में है। इसी के साथ हो जाता है आज का Current Affairs हमारा खत्म। तो अब मिलते हैं, अ, कल की क्लास में, तब तक के लिए bye bye, take care, study well.